अस्सलाम वालेकुम MDCAT aspirant. So students, आज हम बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक पे बात करने वाले हैं और वो टॉपिक है how to increase focus during MDCAT preparation. So आज मैं आपको कुछ ऐसी ट्रिक्स दूंगी कि जिसके ज़रिए आप जो है अपना focus level ten times increase कर सकते हो, ठीक है, और जिसका आपको आपकी MDCAT की प्रिपरेशन में बहुत फ़ायदा होने वाला है। इसलिए ये शॉर्ट सी वीडियो है, इसको लाजमी देखिएगा। So let's begin the video. First of all, minimize your distractions. Okay, so ये बहुत ही ज़्यादा मिस्टेक होती है स्टूडेंट्स की, ठीक है, जिसकी वजह से उनका फोकस जो है वो लैक करता है, वो है डिस्ट्रैक्शंस। अब डिस्ट्रैक्शंस कोई भी हो सकते हैं। ज़्यादातर जो स्टूडेंट्स को, MDCAT एस्पिरेंट्स को डिस्ट्रैक्शन होती है वो सोशल मीडिया है। अब सोशल मीडिया पर यह नहीं कि आप सिर्फ जो है मतलब इंस्टाग्राम वगैरह पे कोई आप रील्स देख रहे हैं तो वही है, आप स्टडी मटीरियल, स्टडी से रिलेटेड भी आप डिस्ट्रैक्शंस में जो है डिस्ट्रैक्शंस का शिकार हो सकते हैं। अब जैसे आप कोई जो है मतलब कि आप स्टडी ग्रुप्स ज्वाइन कर लेते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स ज़्यादा सारे, फेसबुक ग्रुप्स ज़्यादा सारे आप ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है, सो वो भी आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है। बेशक वो स्टडी ग्रुप्स है, लेकिन फिर भी उनका ज़्यादातर आपको नुकसान ही होता है, क्योंकि उसके अंदर आपका बहुत टाइम वेस्ट हो जाता है। अगर आप जो है यूज़ करना शुरू होते हैं तो आप बहुत स्क्रॉल करते जाते हैं और देखते जाते हैं, और उसकी वजह से एक तो डिस्ट्रैक्शन भी है वो आपके लिए, और डिप्रेशन भी है। कुछ जैसे किसी स्टूडेंट ने कोई एमसीक्यू डाला हुआ है, आप अपना काम छोड़ के वो एमसीक्यू सॉल्व करेंगे, अगर नहीं सॉल्व हुआ तो आप डिप्रेशन में चले जाएंगे। सो ऐसा नहीं करना। ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपने कोई ज्वाइन करना भी है तो कोई एक अच्छा सा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लें या फेसबुक ग्रुप, जिसके ऊपर आपको स्टडी मटेरियल मिल सके। और जो अकेडमी पढ़ते हैं तो फिर तो उन्हें अकेडमी के साथ ही चलें, कोई ग्रुप ज्वाइन ना करें, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके अलावा अब डिस्ट्रैक्शन जो है आप बिल्कुल ही स्टॉप नहीं कर सकते, ठीक है, क्योंकि आप इंसान हैं, आप कोई रोबोट तो है नहीं। और आपको अगर आदत है मतलब कि सोशल मीडिया यूज़ करने का, तो अब ऐसे नहीं हो सकता कि आप एकदम छोड़ दें, तो आप उसे मिनिमाइज़ कर सकते हो और कोशिश करें कि आप मिनिमाइज़ कर दें। जैसे अगर आपने मोबाइल फ़ोन यूज़ करना है और आपको हैबिट है ज़्यादा यूज़ करने की, तो आप अपने दिन का टारगेट रखें कि आज मैंने आधे घंटे से ज़्यादा मोबाइल यूज़ नहीं करना, ठीक है। इस तरह आप करेंगे ना तो आपको क्या होगा, डिस्ट्रैक्शन आपकी कम होती जाएंगी, और कम होते होते एक टाइम आएगा जब आप छोड़ ही देंगे डिस्ट्रैक्शंस को, ठीक है। सो नेक्स्ट पॉइंट है स्टे ऑर्गेनाइज्ड। अब कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि उन्होंने अपना डेली का जो स्केड्यूल है वो जो है सेट नहीं किया होता, और वो जो है समझे आज के दिन में उन्होंने पांच टास्क करने हैं, ठीक है, पांच टारगेट हैं, जैसे ए टारगेट, बी टारगेट, कुछ भी ऐसे, वो फाइव सब्जेक्ट्स हैं, थ्री सब्जेक्ट्स हैं या सो ऑन, ठीक है। सो अब वो क्या करते हैं, वो अपना जो है एक प्रॉपर टाइम टेबल के हिसाब से नहीं पढ़ते। अब वो ए अगर कर रहे हैं तो उनके माइंड में जो है बी चल रहा होगा कि अच्छा अभी हमने बी भी करना है, बी करने बैठेंगे तो उनके जहन में चल रहा होगा अभी हमने सी भी करना है। सो इस तरह से वो एक काम पर फोकस नहीं कर सकते। इसलिए बेटर है कि आप अपने दिन में, बल्कि रात को सोने से पहले अपने नेक्स्ट डे का जो स्केड्यूल है ना उसकी आप टू do list कर लें, ठीक है, ताकि आपको नेक्स्ट डे आपको ऑर्गेनाइज वे में मिल जाए हर चीज़, और आपको पता हो कि इस टाइम पर मैंने यही काम करना है और उस टाइम पर आप कोशिश करें कि आप किसी और सब्जेक्ट के बारे में ना सोचें। इसके लिए बेटर है कि आप जब अपने स्टडी टेबल पर बैठें सो जो आपने सब्जेक्ट पढ़ना है सिर्फ उसी की बुक, नोटबुक और जो उससे रिलेटेड मटेरियल है वो आपकी टेबल पे और बाकी की बुक्स आपकी साइड पर हों, ठीक है। और उनके जब आप कोई एक काम कर रहे हो ना तो फिर आपने किसी और सब्जेक्ट के बारे में नहीं सोचना। आपने ये सोचना कि जो मैं अभी कर रहे हैं हम उसको ही हमने हंड्रेड परसेंट करना है, क्योंकि मल्टीटास्किंग बिल्कुल भी अच्छी बात नहीं। अगर आप मल्टीटास्किंग करेंगे ना तो आपका माइंड जो है वो पज़ल बन जाएगा और वो किसी भी चीज़ को अच्छी तरह से स्टोर नहीं कर सकेगा। सो इस पर आपने बहुत ध्यान देना है। Next point is challenge yourself. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, अपने आप को ना चैलेंज दिया करें। जैसे अब अगर जो है ना आपकी हैबिट है, मतलब कि आपको भी स्टडी करने की हैबिट नहीं है, ठीक है, आप ज़्यादा से ज़्यादा बीस मिनट या आधा घंटा बैठ के पढ़ते हैं, ठीक है, और फिर आपका दिल चाहता है कि अब हम ना लेट जाएं या आपको सुस्ती आ जाती है या आपका सोने का मन करता है, ठीक है, तो आपने क्या करना है, आपने उस टाइम पर एक चीज़ करनी है, आपने अपने आप को चैलेंज देना है कि जैसे अगर आप ये भी नहीं करना कि आपने जो है बहुत ही हाई चैलेंज दे देना कि अच्छा आज मैंने जो बीस घंटे पढ़ना, जो कि इम्पॉसिबल है क्योंकि आप ह्यूमन बीइंग है, कोई रोबोट तो है नहीं। तो इसलिए आपने अपने आप को वो इतना टारगेट दोगे तो इससे आपको डीमोटिवेशन होगी। वो टारगेट दो जो आप अचीव भी कर सके हो, कर सको और आपके कंफर्ट जोन से वो हट कर हो, यानी आप अपना कंफर्ट जोन छोड़ कर उस काम को करें। जैसे अगर आप जो है एक दिन में आठ घंटा पढ़ते हो तो आपने अपने आप को टारगेट देना है, अच्छा ठीक है मैंने आज नौ घंटे पढ़ना है। बेशक आप नौ घंटे ना भी अचीव कर पाओ, लेकिन आप कुछ ना कुछ आठ घंटे से ज़्यादा करोगे, अपनी एफर्ट डालोगे तो आप अपने कंफर्ट जोन से बाहर आओगे। और इस तरह करते करते आहिस्ता आहिस्ता आप अपना जो नौ घंटे का टारगेट है वो अचीव करोगे, फिर आप उससे ज़्यादा का अपने आप को चैलेंज दोगे, फिर वो अचीव करते करते आपकी हैबिट डेवलप हो जाएगी, ठीक है स्टूडेंट। सो इसको लाजमी ट्राई करिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है पाँच मिनट और। अब ये क्या है, ये मैं आपको आसान लफ्ज़ों में समझाती हूँ कि जैसे अगर आप पढ़ने बैठे हो, ठीक है, और आप जो है आधा घंटा आपने पढ़ा, अब उसके बाद आपका दिल चाह रहा है कि अब मुझे बहुत सुस्ती आ गई है या मुझे नींद आ गई तो अब मैं जाकर सो जाऊँ, तो ऐसा आपने नहीं करना। आपने अपने माइंड को जो है ना बहलाना है, उसके साथ गेम खेलनी है। कैसे? आपने कहना बस पाँच मिनट और, पाँच मिनट और पढ़ लूँ फिर जाके सोती हूँ या फिर सोता हूँ, ठीक है, पाँच मिनट और। इस तरह जब आप करते रहेंगे ना, जब फिर पाँच मिनट हो गए आपने कहना अच्छा पाँच मिनट और पढ़ लूँ, इस तरह आप करेंगे ना तो आपके माइंड को भी आदत हो जाएगी कि हाँ मैंने अभी बैठ के पढ़ना है। अगर आप उसी वक्त छोड़ के छाड़ के सोने के लिए चले जाओगे या सुस्ती आ गई तो लेट जाओगे, तो वो फिर आपका जो है माइंड उसी के लिहाज से बढ़ता रहेगा, ठीक है स्टूडेंट। अब ये नहीं, ये उस टाइम की बात है जब आप जो है मतलब कि लेजीनेस दिखा रहे हो, लेकिन रेस्ट भी ज़रूरी है। जब आपने तीन से चार घंटे पढ़ लिया उसके बाद अगर आप पंद्रह मिनट की रेस्ट लेना चाहो तो वो आप लाजमी लो, क्योंकि ये भी फ़ायदेमंद है।
नेक्स्ट चीज़ फोकस बढ़ाने के लिए हाइड्रेटेड रहें, ठीक है, पानी पीते रहें, तो इससे क्या है आपका ऑक्सीजन लेवल मेंटेन रहता है और आप जो है हाइड्रेटेड रहते हैं तो आपका जो है फोकस लेवल इंक्रीज़ होता है, ठीक है। उसके अलावा जो है आप जो है मील जो खाना है वो कोई ऐसा जो है फास्ट फूड इस तरह की चीज़ें ना खाया करें, कम खाना खाएंगे तो आपका माइंड ज़्यादा चलेगा और आपको सुस्ती भी नहीं आएगी। सो इससे भी आपका फोकस इंक्रीज़ करेगा, ठीक है। हमारे माइंड को जो ग्लूकोज़ की ज़रूरत होती है, क्योंकि हमारा जो माइंड है वो ग्लूकोज़ जो है ब्रेन डायरेक्ट लेता है, तो उसको ग्लूकोज़ की ज़रूरत होती है क्योंकि एटीपीस खर्च होने होते हैं। इसलिए आप जो है थोड़ी देर बाद पानी भी पीते रहा करें और साथ ही साथ कोई ग्लूकोज़ वाली चीज़, कोई चॉकलेट वगैरह वो खा सकते हैं, जिससे भी आपका फोकस इंक्रीज़ होगा। I hope आज की छोटी सी वीडियो के अंदर आपको बहुत सी इंपॉर्टेंट टिप्स मिली होंगी। इनको अपने MDCAT study के दौरान जो है फॉलो करें। सो I hope आपको बहुत फ़ायदा होगा और आपका फोकस लेवल जो है बूस्ट कर जाएगा, टेन टाइम्स ज़्यादा हो जाएगा। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।